थोड़ी देर से आई हूँ, उसके लिए शमा चाहती हूँ एक बहुत एहम मुद्दे पर आपसे चर्चा करनी है लेकिन उसके पहले कुछ तस्वीरे साजा कर लेते हैं एक ये सेल्फी देखिए उसके बाद एक ये दूसरी सेल्फी देखिए फिर एक तीसरी सेल्फी देखिए एक चौथी भी लेकर आई हो इन सेल्फियों को देखने के बाद आपको कुछ और दिखाऊंगे 10 नवंबर 2016 को इस देखिए के तमाम अख़बारों में अगर आप तो जूम इन कर पाएं तो फ्रंट पेज पर कवर पेज पर 10 नवंबर 2016 नोट बंदी के दो दिन बाद एक बड़ा सा विग्यापन कवर पेज पर छपा था और आप लोग तो प्रबुद मीडिया के साथ ही आप जानते हैं कि कवर पेज कितना महंगा होता है लेकिन ये कवर पेज का विग्यापन छपा था जिस पर मोधी जी को मजबूत निरणे नोट बंदी जैसे मजबूत निरणे को लेने के लिए साधुवाद किया गया था पेटियम ने छापा था ये वही पेटियम है जो नरेंद्र मोधी जी की उपर एक पिक्चर बनी है थोड़ी घटिया सी पिक्चर थी कोई बात नहीं उस पर 15% का कैश बैक देता है 200 रुपए कैश बैक जिसका जिक्र प्रधान मंत्री उत्तुरा खंड की अपनी रैली में करते हैं तो ये सारी सेलफी में जो व्यक्ति आपको दिख रहा है तमाम वीडियो है उचल कूद करते हुए डांस करते हुए खुश होते हुए ये वीडियो विजय शेकर शर्मा के हैं जो पेटियम के CEO हैं जो पेटियम के संस्थापक हैं फाउंडर हैं और इस तरह का साधूबाद देना इस तरह की खुशी व्यक्त करना स्वाभाविक है क्योंकि मोदी जी ने छप पर फाड़ के उनको खुशिया देने का काम किया है आप ये सोचिए कि जिस नोट बंदी ने अर्थ विवस्था को अधिया दिया जिस नोट बंदी ने हजारों लाखों MSMEs बंद कर दिये लोगों को बेरोजगार कर दिया उस नोट बंदी को साल दर साल अपने लिए सबसे शुब दिन मानने का काम करने वाले व्यक्ति विजशे खर्शर्मा है उन्होंने अपनी कमपनी का IPO भी 8 नवंबर को ही किया था 2021 को खेर परशान करने वाली बात ये है कि इस व्यक्ति और इसकी कमपनी के खिलाफ मनी लॉंडरिंग जैसे गंभीर आकशेप लगे हैं और गंभीर आरोप लगे और ये विपक्ष्ण नहीं लगाएं ये इस देश के भारतिये रिजर्व बैंक ने लगाए हैं और उन अन्यमि पर सकते हैं ना वो कुछ क्रह कर सकते हैं ना वो जमा कर सकते हैं पैसा उन तीस परवरी से पेटियम पेमेंट बैंक पूरी तरह बंदो जाएगा आपकी जानकारी के लिए सारी कारवाई आर बी आई ने अपने अधिनियम तीन सो सौरी 35 ए के तहत की है तो ये वो व्यक्ति है जो प्रधान मंत्री के बेहत करीबी है ये वो व्यक्ति है जिनके बारे में प्रधान मंत्री अपनी चुनावी रैली में जिक्र करते हैं तमाम सेलफी खिचाते हैं आप सब जानते हैं प्रधान मंत्री की तस्वीर को अगर आप किसी अख़बार में इस्तिमाल करते हैं विज्यापन के लिए तो आपको PMO का की संस्तुती चाहिए होती है तो ये बहुत करीब ही है प्रधान मंतरी के बहुत चहेते हैं बहुत लाडले हैं और अब ये money laundering जैसे आकशेपों से घिरे हुआ हैं और ऐसा नहीं है कि ये गाज एकदम से गिर गई है क्योंकि अगर खब भीर घपले शुरू हो गए थे और RBI ने बार बार दंडित करने का भी काम किया कभी जमा करताओं पर रोक लगी कभी जुर्माना लगा छेचे करोड रुपए का तमाम चीजे हुई लेकिन उस दौरान भी उसके बावजूद भी प्रधान मंतरी इनकी पैरवी करते रहे इ BUI ने 35 करोड पेमेंट बैंक के जो वालेट थे उसका निरीक्षण किया उसमें से 31 करोड 35 करोड का निरीक्षण किया 31 करोड निश्क्रिये पाई गए गए एकए पैंकारड हजारों नमबरों से जुड़ा पाया गया लाखो खातों का केवाईसी नहीं हुआ था मनी लॉंडरिंग की संभावनाएं इसी से उजागर हुई बैंक द्वारा लगातार जूठी अनुपालन रिपोर्ट देती जाए गई और जो ग्रूप 197 कंपनी का नाम है लेकिन पेटियम की जो ग्रूप कंपनीज है उसमें आपस में जो घपला था उसके चलते RBI ने ये बड़ा कदम उठाया यहाँ पर दो चीजों की बात करनी जरूरी है क्योंकि पेटियम पर पहले भी अपने डेटा को भारतिये जंता पार्टी के साथ साजा करने का गंभीर आरोप लग चुका है RBI ने पेटियम पेइमेंट बैंक के बीच और पेटियम के बीच होने वाले डेटा ट्रांजाक्शन पर भी गहन चिंता जताई है और ये भी सामने आता है कि इस चिंता के बावजूद ना शीष अधिकारियों का तबादला हुआ ना उनके खिलाफ कोई कदम उठाया गया और कमपनी ने बिजनिस बनाने के जनून में लगातार नियमों का उलंगन किया और हर तरह के कानून को ताक पे रखा शायद वो एक कहावत है हमारी तरफ कहते हैं जब सहिया भै कोतवाल तो डर काहे का मोदी जी साथ में है उनके साथ सिल्फी खिच रही है वो प्रचार प्रसार आपका इलेक्शन राली में कर रहे है तो डरने की क्या बात है लोगों को एक और चिंता जो आर्बियाई ने जताई वो पेग्मेंट बैंकी शेर होल्डिंग को लेकर है करीब 49 प्रतिशद हिस्सेदारी पेटियम कमपनी की ती जिसे लोग 197 कम्यूनिकेशन के नाम से जानते हैं लेकिन 50 प्रतिशद हिस्सेदारी इस बैंकी सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति विजे शेकर शेर्मा के पास ही जिनकी सारी सेलफी मैंने आपके सामने साजा करी है और ये एक बहुत चिंता का विशह है क्योंकि इससे साफ होता है कि एक व्यक्ति जिस तरह का भी निर्णा चाहे वो कर सकता था अंत में RBI की कारवाई की एक बड़ी वज़े और ये बहुत चिंता का विशह ये भी था कि चीनी निवेश भर-भर के चीन की कंपनी का निवेश भर-भर के पेटियम में था पहले अलीबाबा और उसके बाद भी जो आंट ग्रूप है चाइना का उसके पास करीब 10% साजेद आज भी है और संभावनाए है कि डेटा की साजेदारी उस कंपनी के साथ की गई तो अंत में कुछ बड़े सवाल खड़े हो जाते हैं कुछ बड़े गंभीर मुद्धे खड़े हो जाते जिसके जिसको उठाना जरूरी है क्या मोदी जी के मधुर संबंदों के चलते उद् इसने सारे उलंगनों के बावजूद भी पेटियम पेमेंट बैंक को इतनी लंबी धील क्यों दी गई 2017 से ही अन्यमित ताहिश रो गई थी 7 साल तक इतनी लंबी धील क्यों दी गई Money Laundering जैसे गंभीर आक्षेप लगे हैं Enforcement Directorate उसके बारे में क्या कर रहा है ED कौन सी नीद सो रहा है पेटियम को लेकर ये जरूर पढ़ना चाहिए पेटियम ने BJP भारतिय जंता पार्टी और PM केर्स फंड को कितना चंदा दिया और क्या उस चंदे की बदौलत वो आज तक बचा रहा है पहले अडानी और अब ये बार बार जो मोदी जी के लाडले हैं उनके खिलाफ एजंसिया शिथिल क्यूं पढ़ जाती है यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है और अन्त में दो सवाल जरूरी है ED के 95 प्रतिशत केसेज विपक्ष के लोगों के खिलाफ है क्या ED से संतुष्ट है और पेटियम का तमाम ट्रांजाक्शन में लेन देन है 10 करोड से जादा तो पेटियम के उप्भोकता है क्या ये डेटा भारतिये जनता पार्टी के साथ शेर हो रहा है सरकार की दी हुई जानकारी के मुताबिक वित्यवर्ष 2023 में करीब 137 लाक करोड का डिजिटल पेइमन्ट हुआ जिसमें पेटियम का अच्छा खासा शेर है क्या ये दावे के साथ कहा जा सकता है कि ये डेटा गोपनिये हैं ये डेटा सुरक्षित है या इसकी ब्रीच हुई है ये बहुत सारे प्रश्ण हैं पेटियम का स्टॉक लगातार गिर रहा है माईनौरटी शेर होल्डर्ज इससे आहत हैं पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस कमपनी पर मनी लॉंडरिंग जैसे गहन आरोप इस देश के बैंकिंग रेगुलेटर रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने लगाए हैं वो किस तरह से खुला घूम रहा था और प्रधान मंतरी उसका प्रचार प्रसार और पैरवी क्यों कर रहे थे आज ये सवाल उठना भी जरूरी है और इसका जवाब भी आना जरूरी है